देखिए, हम अपने आम बोलचाल में एक शब्द का प्रयोग करते हैं बुनियाद। तो इस वीडियो में बुनियाद को इंग्लिश में और हिंदी में क्या बोलते हैं जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में इस शब्द को यूज़ करके अच्छी तरह से समझेंगे। देखिए, बुनियाद का मतलब होता है बेस और फाउंडेशन ऑफ समवन और समथिंग। देखिए, किसी चीज़ की असल रूट, जड़ को हम बुनियाद बोलते हैं। जहाँ से किसी की शुरुआत होती है उसको हम बुनियाद बोलते हैं। तो इस तरह से हिंदी में बुनियाद का अर्थ हुआ आधार, नींव, जड़, मूल। जैसे घर है किसी का तो वहीं से उनकी बुनियाद होती है, बेस है। जड़ से संबंध रखने वाला बिल्कुल प्रारंभिक या शुरुआत को हम बुनियाद बोलते हैं। इंग्लिश में इसको बोला जाता है base, basis, ground, foundation, pillar, root and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके वर्ड्स हो सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में इस शब्द को अच्छी तरह से समझ लेते हैं। जैसे बोलेंगे, कठिन परिश्रम ही हर सफलता की बुनियाद है। मतलब हुआ इंग्लिश में hard work is the foundation of every success. Foundation का मतलब बुनियाद। दूसरा एग्जाम्पल है कि दरअसल इस घर की बुनियाद ही ऐसी है। तो in fact the foundation of this house is like this. ठीक है, तो उम्मीद है आपने बुनियाद शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.